दोस्तो सुवागत है आपका IPL 2020 को लेकर इंडिया के स्पोर्ट्स मिनिस्टर कीरन रिजुजु ने बहुत ही बड़ा बयान दिया है जहां पर उन्होंने साफ केलियर कर दिया है कि 15 अपरैल से IPL 2020 जो है वो सुरूर नहीं होने वाला क्या का है दोस्तो उन्होंने आपको बताएंगे इस वीडियो में तो अगर आप भी IPL के फैन कर रहे हैं IPL 2020 का इंतिजार तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तो आपको का लग रहा है क्या IPL 2020 हमें देखने को मिलेगा या फिर कुरोना वाइरस की वज़े से ह जाएगा रद आप अपनी रहे जो है कमेंट करकर जरूर दें दोस्तो 29 मार्स से सुरू होने वाला IPL 2020 15 अपरेल तक के लिए जो है पोश्ट पून कर दिया गया है और यहां पर आपको बता दे कि कई लोगों को ऐसा लग रहा था कि 15 अपरेल से IPL 2020 सुरू हो जाएगा तो आपको बता दे कि ऐसा कुछ भी नहीं है 15 अपरेल के बाद जो सिचुएशन है उसके इसाब से सेड्डिूल को दुबारा अनौंस किया जाएगा और यहां पर दोस्तों खेल मंतरी रिजूजू ने भी जो है एक बहुती बड़ा बयान IPL 2020 को लेकर दे दिया है जहां पर उ नहीं लिया जाएगा जिसका साफ साफ मतलब है कि 15 अपरेल से IPL 2020 हमें सुरू होता हुआ नजर नहीं आएगा तो यहां पर थोड़ा ओर डीले जो है हमें देखने को मिलने वाला है 15 अपरेल को जो है यहां पर नई एडवाइजरी इंडियन गवर्मेंट की जो है वो आने वाली है साथी साथ उन्होंने यह भी कहा कि IPL जो है कोई ओलम्पिक नहीं है और IPL सिर्फ एक स्पोर्ट्स इवेंट है इससे जादा जरूरी है लोगों की सेफटी और उसको पूरा का पूरा ध्यान में रखा जाएगा तो यह बहुती बड़ा बयान यहां पर इंडिया के स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरन डिजुजु ने जो है IPL 2020 को लेकर दिया है और अब देखने वाली बात होगी कि आने वाले समय में हमें किस तरह की अपडेट्स जो है वो यहां पर मिलती है IPL 2020 से रिलेटेड दोस्तों यह बहुती बड़ी अपडेट निकल कर आ रही थी जो क करें शियर करें और अपडेट्स पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल आइकन को जरूर दबाएं